पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ क्या बीजेपी में शामिल होने वाले हैं? ये वो सवाल है जो कुछ दिनों से लगातार पूछा जा रहा है। मध्य प्रदेश के राजनीतिक गलियारों में अटकलें लगाई जा रही है कि कमलनाथ बीजेपी में जा सकते हैं। आज यानी कि शनिवार को कमलनाथ और नकुलनाथ दिल्ली पहुँच चुके हैं, लेकिन सवाल ये है कि आखिर ये दावा कितना सच है कि कमलनाथ और उनके बेटे नकुलनाथ बीजेपी का दामन थामने वाले हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं द सूत्र और मैं हूँ आपके साथ निशी भार्गव। कमलनाथ को पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी का तीसरा बेटा बताया जाता था, लेकिन फिर क्यों कमलनाथ congress पार्टी छोड़ना चाह रहे हैं? ये बड़ा सवाल जो इस वक्त मध्य प्रदेश ही नहीं बल्कि पूरे देश में इस बात की चर्चा हो रही है। बड़ा सवाल लगातार बना हुआ है। हालाँकि कुछ दिन पहले कमलनाथ से जब ये सवाल पूछा गया था कि वो बीजेपी में शामिल हो रहे हैं, तो इस पर उन्होंने कहा था कि वे congress छोड़कर कहीं नहीं जा रहे हैं। लेकिन इसी बीच मध्य प्रदेश बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा ने कमलनाथ को लेकर बड़ा बयान दिया। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा ने साफ कहा कि कमलनाथ अगर बीजेपी में शामिल होना चाहते हैं तो उनका स्वागत है। तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी की पूर्व लोकसभा स्पीकर सुमित्रा महाजन ने भी कमलनाथ को बीजेपी में शामिल होने का ऑफर दिया था। उन्होंने कहा था कि कमलनाथ आना चाहते हैं तो राम का नाम लेकर आ सकते हैं। ऐसे में जब कमलनाथ छिंदवाड़ा पहुँचे और उनसे ताई के ऑफर पर सवाल किया तो उन्होंने कहा था कि वे ऐसा कह रही हैं, लेकिन पत्रकारों का क्या कहना है, ये कहकर उन्होंने जवाब को गोलमोल घुमा दिया। इसके अलावा विधानसभा सत्र के दौरान वैलेंटाइन डे के दिन सदन में चर्चा के दौरान कैलाश विजयवर्गीय ने कहा था कि कमल से प्यार का इजहार किया जाता है और कमलनाथ यहां बैठे हैं। ऐसे में कमलनाथ को लेकर बीजेपी की तरफ से ये लगातार बयानबाजी क्या इस तरफ इशारा कर रही है कि नाथ अब जल्द ही कमल के होने वाले हैं? लेकिन कमलनाथ लगातार बीजेपी में जाने की अटकलों को खारिज करते रहे हैं। लेकिन क्या आपने नोटिस किया जब कमलनाथ के राज्यसभा उम्मीदवार अशोक सिंह के नामांकन के दौरान कमलनाथ शामिल नहीं हुए थे, जबकि वो प्रपोजर यानी कि प्रस्तावक थे? खबर तो ये निकल कर आई है कि बीजेपी ने कमलनाथ से पूरी डील कर ली है और पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ, नकुलनाथ और उनके सहयोगी पहुँच गए हैं दिल्ली। सूत्रों के मुताबिक कमलनाथ, नकुलनाथ और उनके करीबी जल्द ही बीजेपी में दिल्ली से एंट्री लेंगे। कमलनाथ ने हाल ही में जो पावर डिनर किया था उससे भी कई तरीके के कयास लगाए गए थे। अब सभी लोग टकटकी लगाए हुए दिल्ली और मध्य प्रदेश की तरफ देख रहे हैं। साथ ही ये कहते हुए मैं आपसे विदा लूँगी, लेकिन ये वादा कर रही हूं कि हर update आपको दूँगी। इब्तिदाए इश्क रोता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या। नमस्कार।